अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Kuwait खबर यूट्यूब चैनल पे। तो साथियों, आप सब कैसे हैं? साथियों, आज की वीडियो में कुवैत से सबसे पहली जो खबर आ रही है बहुत ही बड़ी खबर है, क्योंकि यदि आप लोग कुवैत में रहते हो, यदि आपके बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की तरफ से बहुत ही बड़ी अनाउंसमेंट की गई है। भाइयों, जैसा कि आप लोग सभी जानते हो, कुवैत में बहुत ही ज़्यादा भीषण बारिश अभी हो रही है, जिसकी वजह से कुवैत में काफ़ी ज़्यादा नुकसान वगैरह हर एक जगह देखने को आपको अभी मिला है। तो साथ ही यदि आप कुवैत में भी मौजूद हो, यदि आपकी आपके स्कूल में बच्चे वगैरह पढ़ते हैं, तो बहुत ही बड़ी अनाउंसमेंट दोस्तों हुकूमत की तरफ से की गई है। खबर दोस्तों ये है कि कुवैत में जितने भी स्कूल वगैरह है सभी को ऑनलाइन कर दिया गया है। एंटिसिपेटेशन ऑफ हेवी रेन, यानी बहुत ही ज़्यादा बारिश होने की वजह से सभी स्कूलों को अभी ऑनलाइन कराया जाएगा, यानी ऑनलाइन दोस्तों पढ़ाया जाएगा। तो यदि आपका कोई भी बच्चा वगैरह हो, स्कूल में पढ़ता हो, तो बिल्कुल ये ऑनलाइन होगा। आपको स्कूल जाने की बिल्कुल भी भेजने की दोस्तों अभी ज़रूरत नहीं है। साथियों, आपको जानते ही होंगे कुवैत में रह रहे हो तो काफ़ी ज़्यादा बारिश हो रही है। बारिश को देखते हुए दोस्तों ये फैसला लिया गया। अगली खबर दोस्तों हमारे साथियों पोलैंड के एम्बेसी की तरफ से। तो भाइयों, जैसा कि आप लोग जानते हो, कुवैत में हर एक मुल्क की एम्बेसी वहाँ पे मौजूद है। तो साथियों, पोलैंड लगभग है सालों से वहाँ पे मौजूद था, तो लगभग साठ एनिवर्सरी हो चुका है, यानी साठ साल हो चुका है। खबर क्या है, sixtieth anniversary of Poland Kuwait relation is test and exceptional cooperation, यानी दोस्तों कुवैत और पोलैंड के बीच में दोस्तों जो रिश्ते हैं, यानी जो भी दोस्तों दोनों का इकोनॉमिकली रिश्ता हो या फिर बिजनेस को लेकर, डेवलपमेंट को लेकर जो भी चीज़ें हैं, लगभग उसका दोस्तों रिलेशन का साठ साल गुजर चुका है, जिसको लेकर दोस्तों कल के दिन एम्बेसी ऑफ पोलैंड और कुवैत के कुछ मिनिस्टर वगैरह वहाँ पे मुलाकात की, जैसा कि वीडियो के उसमें दोस्तों आप देख सकते हो। साथ ही बता दूं आपको, charge d'affaires of embassy of Poland, जिनकी नाम है, ये महिला का नाम है दोस्तों, नाम है अन्ना मर्ता गोडवे। उन दोनों के बीच में दोस्तों मुलाकात की गई और four year of hiatus due to COVID nineteen pandemic we are place to resume the celebration. तो साथियों, दोनों के बीच में मुलाकात हुई, दोनों देश के दोनों देश के डेवलपमेंट, रिलेशन और भी सारी चीज़ों के बारे में बातचीत वगैरह की गई। अगली खबर दोस्तों है साथियों, efficient response fire at Khaitan residence quickly control. साथियों, कुवैत में खैतान एरिया में बहुत ही बड़ी दोस्तों दुर्घटना होते होते बच गई है। खबर क्या है कि खैतान एरिया में, रेसिडेंसी एरिया में वहाँ पे अचानक बहुत ही भीषण आग लग गई थी। पर दोस्तों अच्छी इसमें खबर यह है कि तुरंत फायर ब्रिगेड वाले वहाँ पे पहुँचे और आग पे काबू पाया गया। फ्राइडे की दोस्तों ये घटना है, मॉर्निंग में फरवानियन सुबहान फायर स्टेशन वहाँ पे तुरंत ही वहाँ पे पहुँचे। खैतान की एक रेसिडेंशियल बिल्डिंग वहाँ पे आग लग गई थी। दोस्तों आग लगने का रीज़न अभी तो फिलहाल नहीं पता चल पाया है। कुछ लोगों को सिग्निफिकेंट इंजरीज, यानी थोड़ी बहुत दोस्तों चोटें वगैरह आई हैं, इंजर्ड यानी घायल वगैरह हुए हैं। पर अच्छी इसमें खबर ये है किसी की जान जाने की कोई भी दोस्तों अपडेट्स अभी निकल कर नहीं आ रही है। तो साथियों, आग कैसे लगी इसके बारे में कोई जानकारी अभी नहीं है। जैसे कोई मेरे पास खबर आती है इसके बारे में आप तक शेयर जरूर करूँगा।
अगली खबर दोस्तों आ रही साथियों साथियों पहले एक वीडियो के सुन पे जो फोटो आप देख रहे हो साथियों, जो ये फोटो है गोली की, यानी दोस्तों बंदूक से फायर की हुई गोली। Startling incident stray bullet hits Taima house. दोस्तों एक कुवैत में एक ताइमा हाउस में वहाँ पे गोली दोस्तों चलाई गई थी। अब साथियों ये फिलहाल लगी जाकर एक बिल्डिंग में जाकर लगी है जिसमें फैमिली वहाँ पे रहता था। सभी लोग काफ़ी ज़्यादा डरे हुए दिखाई दे रहे हैं। फिलहाल पुलिस वहाँ पे पहुँच पहुँच चुकी थी और रूफ पे दोस्तों गोली वहाँ पे गोली चलाई गई थी। फिलहाल अभी कुछ जांच वगैरह चल रही है, इन्वेस्टिगेशन जारी अभी है। जैसे कोई इस पर जानकारी मिलती है मैं अब तक शेयर कर दूंगा। इस इस बुलेट से किसी को कुछ हुआ नहीं है, पर दोस्तों जितने फैमिली मेम्बर वहाँ पे रहते थे सभी काफ़ी ज़्यादा डरे हुए हैं। अथॉरिटी की तरफ से सभी को आश्वासन दिया गया है कि बहुत ही जल्दी इसका पता लगाया जाएगा, जो भी लोग इसमें शामिल हैं उसे गिरफ्तार कर कर सख्त कानूनी कार्रवाई करके उनको जेल भेजा जाएगा। तो दोस्तों छोटी सी खबरें थी, अपडेट्स थी जो ये कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। मिलता हूँ साथियों नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद एंड टेक केयर।